नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar29 और मैं हूँ आपके साथ छवि। मध्यप्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ओरछा पहुँचे। ओरछा पहुंचकर कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। साथ ही दिग्विजय सिंह जी के साथ वाणिज्यिक मंत्री बृजेंद्र सिंह राठौर मंदिर पहुँचे। राम राजा सरकार के दर्शन किए। दर्शन उपरांत छतरपुर जिले के लिए रवाना हुए। पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने बड़ा बयान दिया है। कहा, जेएनयू में छात्रों पर हमला करने वाले नकाबपोश एबीवीपी के गुंडे थे। गृह मंत्री अमित शाह और भारतीय जनता पार्टी का सुनियोजित षड्यंत्र था। अगर दिल्ली पुलिस ने इस पर कार्रवाई नहीं की तो ये माना जाएगा कि प्रधानमंत्री को इसकी निष्पक्ष जाँच करना चाहिए।
पोश बदमाश नहीं थे, नकाबपोश अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के गुंडे थे, ये बात समझ लीजिए। और ये बात मैं आपसे कह देता हूँ कि ये अगर इन गुंडों के खिलाफ दिल्ली पुलिस ने कार्रवाई नहीं की और दिल्ली पुलिस पूरी तरीके से भारत के गृह मंत्री अमित शाह के नियंत्रण में है, मार्गदर्शन में है, अगर कार्रवाई नहीं की गई की गई तो यही माना जाएगा पूरे देश में और विश्व में कि ये पूरा सुनियोजित षड्यंत्र था जेएनयू के छात्रों के, छात्राओं के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी और गृह मंत्री का षड्यंत्र था। इसलिए यदि कार्रवाई नहीं होती तो ये माना जाएगा कि उन्होंने करवाया है और उस अगर ऐसा है तो उन्हें इस्तीफ़ा दे देना चाहिए, क्योंकि जेएनयू एक ऐसी विश्वविद्यालय है जो कि जिसने कि नोबेल लॉरिएट दिए, नेपाल का के प्रधानमंत्री, लीबिया के प्रधानमंत्री, साथ में आज भारत के वित्त मंत्री, भारत के वित्त मंत्री, भारत के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर, विदेश मंत्री, ये सब वहाँ पढ़े लिखे हैं। IAS, IPS, IFS, academicians, professor, civil activist, members of parliament, ये सब वहाँ के पढ़े हैं। और वहाँ पर जो शांति का टापू था उसमें इस प्रकार की गुंडागर्दी कभी बर्दाश्त नहीं की जा सकती। भारत के प्रधानमंत्री जी को निर्देश देना चाहिए, अपनी दिल्ली पुलिस को नियंत्रित करना चाहिए, क्योंकि उन पूरा वीडियो दिखा रही है कि वे चुपचाप खड़े हुए हैं और लोगों को अंदर घुसने की पूरी इजाज़त दी गई और बाहर से जो लोग उनको उनके उनके समर्थक आए, हमारे उनके बच्चों के माता पिता और समर्थक आए, उनको पुलिस ने गेट पे रोक लिया और गुंडों को अंदर जाने दिया और वापस निकल।